सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पे क्लिक कीजिए हमारे वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए।
आज के डेट में दोस्तों स्कूल में पढ़ाना, कहना घूम जा रहा है ना, मान लीजिए एकवीं से एकवीं से इस एक में जाते जाते भी इधर दो साल पढ़ाना पड़ता है, एल के जी और कौन के जी होता है,
के जी।
L K G U K G N C sir तीन साल चार साल लग रहा है।
हाँ एक तक आते आते। अब उसके आगे पांचवी तक जाने में, अच्छे स्कूल में पढ़ाने में इस पाँच साल में कितना खर्चा आ जाएगा? ड्रेस कोड, जूता, इन सबको मिला के अगर आप जोड़ेंगे तो प्रति महीना कितना खर्चा आ जाएगा? जी हरीश सैलानी सर आप बताएँ, सर आप अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं, बताएँ साहब।
हम बच्चे को पढ़ा रहे हैं तो बच्चे का तो हमारा तो सेवेंथ में पढ़ता है। और अगर बात करें तो उसका चार हजार रुपया तो मंथली फीस हो गया है।
हाँ तो आप ही तो बताएँगे अच्छा एग्जाम्पल। <laughs> जी।
और चार हजार उसका ट्यूशन का है। दस आठ हजार हो गया, दो हजार वो ले, क्या बोलते हैं, ट्रांसपोर्ट का है, मतलब वैन ले जाती है। तो ये दस ये दस हजार तो ऐसे जाने जाना है। और बाकी का जो एक्स्ट्रा है, कभी कंप्यूटर का है, कभी कुछ है, कभी क्या है, कभी क्या है, तो लगभग उसको भी लगभग एडजस्ट कर लीजिए तो एक हजार रुपया एक्स्ट्रा ही हो जाता है। तो ग्यारह हजार तो जाने जाने हैं सर। एक बच्चा है।
ग्यारह हजार रुपया पर मंथ, यही ना सर जी?
Yes sir, yes sir, yes sir.
तो ये आज लग रहा है, दो साल पहले जब वो चौथी पांचवी में था तब भी तो लग रहा होगा ये फीस, ये ट्रांसपोर्ट का तो आपका लग ही रहा होगा।
बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल, उसमें सौ दो सौ खाली घटता है, बाकी कुछ नहीं।
अब ये है देखो दोस्तों, और अच्छे स्कूल में पढ़ा, अभी तो इससे भी और महँगी महँगी फीस होंगी, लोग पढ़ा रहे भी पढ़ा भी रहे होंगे। अब मैं उस स्कूल की बात नहीं कर रहा हूँ जो गाँव में सरकारी स्कूल है, वहाँ तो खाना भी मिलेगा, सब्जी भी मिलेगा। <laughs> हम उस स्कूल उस स्कूल की बात नहीं कर रहे दोस्तों। अब अगर आप इसको जोड़ेंगे ना, इसका कैलकुलेशन अगर आप करेंगे तो भाई लोग एक बार कैलकुलेशन करके बताना, एक साल का कितना आ जाएगा। दस ही हजार मान लेते हैं, दस ही हजार मान लेते हैं ताकि गुणा करने में आसानी रहे।
एक लाख बीस हजार। हाँ।
एक लाख बीस हजार एक साल का,
बारह पच्चीस साठ लगभग छह लाख रुपया होगा। पाँच।
और पाँच साल का कितना हो जाएगा?
छह लाख।
हाँ,
छह लाख सर।
गुणा कर लिए हो?
Yes sir.
छह लाख। ये पाँच साल की पढ़ाई का हुआ है। अभी अब पांचवें में लड़का पहुँच गया। अब पांचवी से दसवीं में जाने में यहाँ और खर्चा बढ़ जाएगा, लेकिन इस पाँच साल का भी हम छह ही लाख मान लेते हैं। ये बाहर की दुनिया है दोस्तों, जरा देखिएगा। हालाँकि ये सब चीजें आपको ऑलरेडी मालूम है, फिर भी एक कैलकुलेशन हम लोग निकाल रहे हैं। अब हमारा बेटा समझ लो दसवीं में पहुँच गया, दस से बारह दो साल फिर इधर, दस से बारह दो साल इधर लगेंगे, और फिर आप उसको बाहर भेजेंगे कहीं पढ़ने के लिए, और जैसे आप बाहर भेजेंगे वैसे और खर्चा बढ़ जाएगा। किसी चीज की तैयारी कराएँगे उसका खर्चा अलग से बढ़ेगा। अब बारहवीं के बाद, बारहवीं के बाद कई लोग इंजीनियरिंग की तैयारी करवाते हैं, डॉक्टरी की तैयारी करवाते हैं, डिप्लोमा करवाते हैं, मतलब तमाम सारी डिग्री है। अब इधर कितना पैसा लगेगा वो आप निकाल लीजिएगा, देख लीजिएगा अनुमान। यहाँ तक जाते जाते आराम से बीस पच्चीस लाख तक, बीस पच्चीस लाख तक खर्चा आ गया। ठीक। अब ये तो हो गया आपका खर्चा। अब हम ये देखते हैं कि इंसान अपनी पूरी जिंदगी में कमाता कितना है। सपोज दैट कि आप कोई प्राइवेट जॉब कर रहे हैं और जहाँ पे आपकी तनख्वाह केवल बीस ही हजार है महीने की, केवल बीस ही हजार है महीने की। अब प्राइवेट जॉब में बारह तेरह चौदह पंद्रह अठारह होता है, ऐसा ही है। और सब लोग सरकारी में होते नहीं, और जिन जो लोग सरकारी में है वो लोग तीस चालीस हजार पचास हजार रुपया महीना कमाते हैं। यस। तो अगर भी अगर बीस हजार रुपया महीने की तनख्वाह है तो पूरे साल में महीना बारह होते हैं, कितना हो जाएगा सर?
Yes sir, yes sir, yes.
दो लाख,
चालीस हजार।
दो लाख चालीस हजार हो गया पूरे साल का। नौकरी पूरी जिंदगी में इंसान करेगा कब? पहले तो शादी हो जाता है बीस बाईस पच्चीस साल की उम्र में, एक दो बच्चे हो जाते तब इंसान कहीं जॉब वॉब की ढूंढता, उससे पहले पिता के पैसों पे निर्भर रहते हैं।
रघुनंदन राघव राम।
पच्चीस साल की उम्र में जॉब लगा, नौकरी, और इंसान नौकरी कब तक करेगा? चालीस पैंतालीस साल तक, पचास साल तक, कब तक करेगा? उसके बाद प्राइवेट, उसके बाद प्राइवेट में नहीं रखते हैं सर।
साठ साल।
साठ साल बुढ़े को कौन रखता है प्राइवेट में? आप देखिए, लोग भगा देते हैं फिर।
प्राइवेट गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट।
हाँ, जैसे नींबू होता है ना, नींबू, नींबू का क्या अगर रस निकल जाता तो फिर क्या करता है आदमी?
फेंक देता है।
फेंक देता है।
ऐसे ही होता है हम सबका भी। अगर हम लोग प्राइवेट जॉब में हैं तो आप जब आपकी जब तक जवानी रहेगी, जब तक आप युवा रहेंगे, जब तक आप यूथ रहेंगे, जब तक आपके शरीर में ताकत रहेगा, तब तक आपको यूज करेंगे। फिर आपका अंदर रस निकल जाएगा ना, फिर क्या करते हैं मालिक लोग, जिसके प, जिसके जो जवान लड़के हैं उनको रख लेंगे, यूथ, और आपसे कम सैलरी में वो आ जाएँगे।
चलो।
और चालीस पैंतालीस साल की उम्र में, पचास साल की उम्र में आपको बोलेंगे कि अब अंकल जी अब चाहते हैं इजाजत, हमारा आपका सफर यहीं तक, अब आप घर पे रहिए, आराम करिए। फिर आपको घर पे भेज दिया जाता है। पचास साल तक भी अगर मान लो नौकरी किया गया पच्चीस साल की उम्र में, तो पूरी जिंदगी नौकरी कितने साल की गई? पच्चीस साल।
पच्चीस साल।
एक साल का हो गया दो लाख चालीस हजार।
पच्चीस साल।
और नौकरी कब तक किया गया भाई?
पच्चीस साल।
अब इसका एक बार गुणा करके बोलना सर जी, दो लाख चालीस हजार गुणे पच्चीस कितना हो जाएगा कोस्पॉन्ट आप बोलिएगा।
लगभग साठ लाख होगा सर।
और
हाँ साठ लाख, यही ना? ये हो गया प्राइवेट में, ये हो गया प्राइवेट में, ठीक। आप सरकारी का देख लेते हैं भाई। सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी में तनख्वाह पचास हजार तो भाई अब लेना ही पड़ेगा महीने का। एक महीने की तनख्वाह मान लो पचास हजार है, बारह महीने का कितना हो जाएगा?
छह लाख।
छः।
छह लाख रुपया प्रति साल। अब चूँकि यहाँ रिटायरमेंट साठ साल पे होता है, यस, और नौकरी लगती है तीस साल की उम्र में, तीस पैंतीस साल की उम्र में नौकरी लगता है आज के डेट में तो पैंतीस पैंतीस साल के भी, भी नहीं लगता है my dear friend, लेकिन फिर भी पच्चीस तीस के इधर बीच में ही लगता है, पच्चीस तीस के बीच में, पैंतीस तो खुद थोड़ा ज्यादा हो गया। तो ये नौकरी कितना कर लेंगे, सपोज that अगर पच्चीस साल की उम्र में लग गया तो, अट्ठाईस साल की उम्र में लग गया तो, तीस साल की उम्र में लग गया तो, तो तीस साल ये नौकरी करेंगे। तो तीस साल हो गया और एक साल का छह लाख, तो कितना बनेगा सर?
एक करोड़ अस्सी लाख।
एक करोड़, डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ ना, एक करोड़ अस्सी लाख, ये सही है?
जी।
इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, एक करोड़ अस्सी लाख। ये सरकारी नौकरी वाला इंसान पूरी जिंदगी में ये पैसा कमाता है। पूरी जिंदगी की बात कर रहे हैं। अब मान लीजिए अब चूंकि ये बंदा सरकारी नौकरी में है तो प्रोफाइल भी होगी, अगर ये बंदा सरकारी नौकरी में है तो इनके खर्चे भी होंगे, उस टाइप से अपना वेल सेटल रहना पड़ता है, उस टाइप से गाड़ी घोड़ा कपड़े इस टाइप से मेंटेन करके चलना पड़ता है। यस, गाड़ी का खर्चा, अगर मान लीजिए हरीश सर के पास भी दो बच्चे हैं, अभी तो एक बच्चे का जो है जोड़ा गया बीस लाख तक, बारहवीं तक जाते जाते लग जाता है। यस, अब सपोज that इनके पास दो बच्चे हैं, चूंकि हम दो तो हमारे दो, अब ये नियम चलता आया है। अगर दो बच्चे हैं और वो लड़का हो या लड़की, अब नियमानुसार एक लड़का एक लड़की भी ले लेते हैं, एक लड़का और एक लड़की। यस, दो बच्चे हैं। अब सोचिए my dear friend कि इनको बारहवीं तक पढ़ाने में कितना लग गया, एक एक लड़के पे बीस लाख लग रहा है,
चालीस लाख।
बीस बीस लाख।
चालीस लाख।
तो चालीस लाख रुपया इनका तो ऐसे निकल गया बारहवीं तक पढ़ाने में।
चालीस लाख। Yes sir.
ठीक, अब चूंकि सरकारी नौकरी करते हैं, अब बिटिया है तो बिटिया का मान लो शादी भी करेंगे, अभी बारहवीं तक ही पढ़ाया, आगे की मैं पढ़ाई की बात नहीं कर रहा हूँ, जबकि आगे और ज्यादा लगेगा, ये आप सबको मालूम है। डी फार्मा बी फार्मा में प्राइवेट में एक एक साल में लाखों रुपया लग जाता है my dear friend. Yes, और ये जो मेडिकल का हो गया, एमबीबीएस का हो गया, ये चार चार साल का कोर्स होता है, एक एक साल में पांच पांच दस दस लाख रुपया लगता है।
सर करोड़ों जाता है एमबीबीएस के लिए।
हाँ, तो ये अब बेचारे मान लो सरकारी नौकरी है, एमबीबीएस की तैयारी करवा दी है, तो जितना कमाए उधर गोल हो गया। <laughs> लेकिन मान लेते हैं कि बारहवीं तक ही पढ़ाया है, अब बिटिया की शादी भी करेंगे, चूंकि अपना भाई सरकारी नौकरी करते हैं तो लड़का भी अच्छा चाहिए, दहेज भी आपको मालूम है, दहेज प्रथा हमारे इंडिया के अंदर जो है लोग इसको मानते नहीं, बैन है एक तरीके से, पर बिना दहेज के शादी अब आप सब समझदार हैं, कोई करता नहीं है, वो इंटरनली अंदर अंदर दहेज जाता है, जाता भी है और देते भी हैं।
नहीं करेंगे।
और अगर आप दहेज नहीं भी देंगे तो अच्छा लड़का तैयार भी नहीं मिलेगा।
सर सरकारी नौकरी सरकारी नौकरी वाला ढूंढेंगे तो सर अभी आज की डेट में पच्चीस तीस लाख रुपए लगेगा सर।
हाँ, मैं अपनी बहन की शादी कराया हूँ, मुझे भी एक छोटी बहन की शादी अभी कराना है, इसलिए हम ये सब चीजें जानते हैं, शादी वाला मैटर हम जानते हैं my dear friend. आपके जितना तो नहीं जानते होंगे क्योंकि उम्र अभी धीरे धीरे एक्सपीरियंस ले रहे हैं जिंदगी का, है ना। फिर भी यहाँ पे कुछ नहीं तो बीस लाख रुपया सर लग जाता है। हम मान ले पूरा शादी में और दहेज वहेज सब मिला के ही बीस लाख लगा अभी प्रेजेंट टाइम में। अच्छा, अब चूंकि बारह साल के बाद अगर आप आप अट्ठारह साल के बाद शादी करोगे ना, चूंकि अभी आपकी गवर्नमेंट जॉब बच्चा हुआ है, अब इनकी शादी अट्ठारह बीस साल के बाद करोगे तब ये महंगाई का रेशियो अगर आप निकालोगे ना तो तब ये लगेगा तीस चालीस लाख, क्योंकि तब महंगाई कुछ और होगी सन दो हजार तीस में, सन दो हजार पैंतीस में, सन दो हजार चालीस में। अब my dear friend, बेटे के भी शादी में यही हाल है।
लगना ही लगना है। तो ये तो आपने बारहवीं तक पढ़ा दिया दोनों बच्चों को और उनकी शादी करा दिया, अस्सी लाख लग गए यहाँ पे। कितना लग गया? अस्सी लाख।
अस्सी लाख।
अस्सी लाख।
जबकि अब अब इस बीच में, इस बीच में अभी कोई बीमार नहीं हुआ है ना, आपकी फैमिली बीमार हुई है ना आप बीमार हुए ना आपका बच्चा बीमार हो ना एक रुपए का आपने दवाई दिया है, तब यह हाल है। जबकि आपको भी मालूम है आपके परिवार होगा कितना खर्चा जाता है दवाई में। सबसे ज्यादा पैसा तो आजकल दवाई में लग रहा है।
दवा।
यस, आप देखना परिवार में सबसे ज्यादा खर्चा दवाई में जा रहा है my dear friend.
Yes sir, yes sir.
फिर अब चूंकि भाई सरकारी नौकरी करते हैं तो इनको गाड़ी भी लेना होगा, गाड़ी लेना होगा, घर भी होना चाहिए। और ये सब करने में बाद में अब चू-, अब चूंकि देखो अगर प्राइवेट वाला आदमी है तो वो तो यही माइनस में हो गया, यही माइनस में हो गया। फिर क्या करता है आदमी, कर्ज लेता है, लोन लेता है, ईएमआई चलती है और ईएमआई वो भर भी नहीं पा रहा है। ये जिंदगी के हाल होते हैं बाहर में, ये जिंदगी के हाल होते हैं my dear friend बाहर में। यही वजह है कि चाहे कोई इंसान सरकारी नौकरी कर रहा हो, चाहे कोई इंसान प्राइवेट नौकरी कर रहा हो, आप देखना उसमें तंग ही रहते हैं लोग। वजह कईयों की तो इतनी ईएमआई चल रही, जितनी सैलरी आ रही है उसके आदत से ज्यादा तो ईएमआई में जा रहा है। कार का ईएमआई अलग जा रहा है, घर का ईएमआई अलग जा रहा है, है ना, टू व्हीलर का ईएमआई अलग जा रहा है। और कई लोग तो शौकीन होते हैं, बड़े बड़े फोन ले लेंगे और इनकम कुछ रहती नहीं है, उसका भी अलग से ईएमआई जा रहा है, फ्रिज का अलग से ईएमआई जा रहा है।
सर जी सर जी हमारे भाई का खुद एम आई पैंतालीस हजार जाता है साठ हजार मिलता है पंद्रह हजार बचता है मात्र।
अब सोचो तो वो प्राइवेट से तो अच्छी जिंदगी है। <laughs> अभी मैं बताऊं, एक हमारे एरिया में एक लोग हैं, उन्होंने वो कोई अच्छी नौकरी करते हैं, एक करोड़ अस्सी लाख रुपए का मकान लिए हैं, ठीक, एक करोड़ अस्सी लाख रुपए का मकान लिए हैं।
<laughs>
अब my dear friend आप देखना उनकी जितनी, अब एक करोड़ अस्सी लाख का है, अगर मान लो पांच साल का भी ईएमआई बनवाए होंगे, दस साल या जो भी ईएमआई बनता है, तो जितनी तनख्वाह है उसका अस्सी प्रतिशत पैसा उनका उसमें जा रहा होगा, बचता होगा बीस पच्चीस हजार, बीस पच्चीस हजार में। और वो फंसे हैं, वो नौकरी छोड़ भी नहीं सकते, क्योंकि नौकरी छोड़ देंगे तो इधर ईएमआई कैसे जाएगा। फंस गए, ढंग से फंस गए। अब कई लोग बोलते हैं ना सर ये फंसने फंसाने वाला काम है। बेटा फंसे तो आप अच्छे से यहाँ हो, हमारा Youtag का लीडर तो आजाद है, कहीं फंसा तो नहीं है ना। अब Youtag के अंदर हम, ये तो बाहर का आपकी पूरी जिंदगी का हो गया, अभी इसमें बहुत सारा खर्चा है, माँ बाप के दवाई का अलग से खर्चा है। आपका कहीं रिश्तेदारी में शादी हो रहा है, आप साड़ी लेके जाते हो, वो भी तो आप इसी अपने तनख्वाह में से ले जाओगे ना। दोस्ती यारी में कहीं शादी हो रहा है, गाड़ी से जाओगे, शादी शादी में जाओगे, सौ दो सौ पाँच सौ दे करके आओगे। और ऐसी शादियां डेली दो चार पांच आपको अटेंड करनी पड़ती है, पूरा पूरा महीना पता चलता है शादी चार चार पांच पांच शादी आप कर, अटेंड कर रहे होते हैं। फिर आप जोड़ लेना my dear friend, कितना खर्चा वो लग गया। फिर फिर क्या होता है, फिर क्या होता है भाई, आपकी फैमिली है, बच्चे हैं, वाइफ है, कभी कोई बीमार हुआ, कभी राशन लाना है, सब्जी लाना है, उसका अलग खर्चा बनेगा, फल लाना है, उसका अलग खर्चा बनेगा। तो ये सब अगर आप जोड़ेंगे ना तो एक इंसान की जिंदगी फिर माइनस में जाने लगता है, कमाई से ज्यादा खर्चे हो जाते हैं। यही वजह है दोस्तों कि अगर आप सरकारी नौकरी वाले को भी Youtag बिजनेस बताएंगे ना तो वो Youtag बिजनेस इसीलिए करने लगता है क्योंकि उसको मालूम है कि हमारे खर्चे बहुत बड़े हैं, ये नौकरी के इनकम से खर्चा नहीं चल पा रहा है। अब दोस्तों देखिए, बाहर में हमने बहुत पैसा खर्च किया, अब कुछ जिंदगी के कुछ साल हमने यूटैग, सपोज that कि यूटैग हमें मिल गया सन 2024 में, सन 2024 में मिला, या हमारा कोई बेटा है या हम खुद है, तो हमने आईडी बनवा दिया, रजिस्ट्रेशन करवा दिया सन 2024 में। अब मान लीजिए कि जैसे वहां एकवा दुवा पांचवा आदमी पढ़ता है, 12 साल 15 साल उधर समय जो लगता है, वहीं पे हमने उसको लगा दिया, लड़के को लगा दिया या खुद लग गए, आईडी बना लिया। और सपोज that कि भाई कंपनी का जो पहला रैंक है, ब्रॉन्ज रैंक पहला रैंक है, और पहला रैंक 15 डायरेक्ट आईडी करने पे होता है या 7500 बिजनेस वॉल्यूम का होता है, दोनों में से जो आपको समझना है समझ लीजिएगा। और ये ब्रॉन्ज बनने में आपको एक महीना लग गया, एक महीना लग गया। अब देखो यहाँ तैयारी आपकी यूटैग में आपका है, आपने एडमिशन ले लिया, अब यहाँ तैयारी चालू हो गया, एक महीना लग गया आपको क्या बनने में, ब्रॉन्ज बनने में। और मान लेते हैं 3 महीना लग गया आपको सिल्वर बनने में। कितना लग गया सर?
तीन महीना।
3 महीना अगर आपको सिल्वर बनने, हालांकि अब देखो कई लोग सिल्वर तो दस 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 दिन में बने हैं, पंद्रह पंद्रह एक एक महीने में लोग बन रहा है। ये मैं बात कर रहा हूं जो इंसान थोड़ा डेडिकेशन से काम कर रहे हैं, 3 महीने ज्यादा नहीं लगेगा। और 3 महीने ज्यादा लग रहा है तो इसका मतलब आपका डेडिकेशन, आपका फोकस यूटैग पे नहीं है, कहीं और है।
अब अगला रैंक कौन सा होता है?
गोल्ड।
गोल्ड।
गोल्ड बनने के लिए मान लेते हैं इसका डबल लग गया आपको, छह महीना लग गया, छह महीना लग गया गोल्ड बनने में। इतना ही ना लगेगा सर, मैं मैक्सिमम रेट से ले रहा हूँ। अच्छा और बताइएगा तो टाइम बढ़ा लिया जाएगा।
यस यस।
नहीं सर बहुत है, इतना बहुत है सर जी।
तो प्लेटिनम बनने में कितना मान लिया जाए?
अरे उस, उसका डबल और रख लीजिए सर।
पांच माह और धर लीजिए। ग्यारह।
इसका डबल मान लेते हैं बारह मंथ। भाई अच्छे से काम किया जाए तो इतने लगना, इतना तो लगेगा ही लगेगा, बारह मंथ मान लेते हैं।
हाँ बारह। यस।
और फिर मान लेते हैं नेक्स्ट कौन सा रैंक आ जाता है,
डायमंड।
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 और इसमें भी मान लेते हैं इसका दुगना मान लेते
डबल।
एक एक साल।
हैं,
दो साल मतलब हो
इसका दुगना मान लेते हैं।
दो साल मान लो सर।
अब ये प्लेटिनम बनने के बाद दो साल लगा डायमंड जाने में, यस। जबकि अगर आप टोटल जोड़ेंगे तो कितना महीने में आप डायमंड बन गए? अगर ये बहुत मैक्सिमम कछुए से भी धीरे वाली चाल की बात कर रहे हैं, एक साल, दो साल और एक तीन साल, साढ़े तीन साल, साढ़े तीन साल, साढ़े तीन साल का मतलब कितना, कितना महीना हो गया सर?
छत्तीस महीना। छत्तीस महीना।
जोड़ के बताओ भाई फटाफट।
बयालीस बयालीस महीना।
बयालीस बयालीस महीना।
चार चार दस,
बयालीस महीना।
दस तीन साल दस महीना, यही ना? देखो ना सर, एक मंथ यहाँ, तीन एक चार, चार और छह दस, दस महीना यहाँ हो गया,
जी जी बयालीस मिनट हो सर चालीस मिनट।
छह महीने।
और ये हो गया अपना दो तीन साल, तीन साल दस मंथ, यही तो। तीन साल में बारह, बारह त्याई छत्तीस और प्लस दस, छियालीस महीना लगा है ना। गलत ना जोड़ा करिए सर, सही से बताया करो, आप लोग तो फ्री हो, मैं तो कैमरा के सामने हूँ भाई। तो अपने को जो है छियालीस महीना लग गया है। ये मान लीजिए कि अपने को तीन साल के बजाय चार साल लग गया। अब यही चीजें बाहर में एक इंसान क्या करता है, बारहवीं के बाद चार साल तैयारी करने में लग जाता है, पांच साल तैयारी करने में लग जाता है, छह साल तैयारी करने में लग जाता है।
ग्रेजुएशन करते हैं।
यस, इधर डिग्री ले, अभी ये बंदा डिग्री ले रहा है और डिग्री लेने के बावजूद भी कोई गारंटी नहीं है कि सामने वाले की नौकरी लगी जाएगी। पर यहाँ गारंटी है, आप डायमंड बनेंगे तो ये बात तय है कि आपको पचास लाख रुपए आएगा ही आएगा। अच्छा, इससे पहले जो भी आपने कमाया, मान लो प्लेटिनम पे आपका पांच लाख कार फंड आया, गोल्ड पे एक लाख रुपए आपका बाइक फंड आया, प्लस आपकी पर डे रॉयल्टी आ रही है, प्लेटिनम पे पर डे पांच सौ रुपया ही रॉयल्टी आ रही, सौ रुपया यहाँ रॉयल्टी आ रही, सपोज that, ये सब जो भी आपने खाया उड़ा दिया। अब सिर्फ मैं बात कर रहा हूँ डायमंड रैंक की।
आप सपोज that company के अंदर डायमंड बन गए। अब असली औकात क्या है डायमंड की, आइए दोस्त यहाँ पे थोड़ा देखते हैं कि आपने रैंक अचीव कर लिया डायमंड। देखो जो लोग नए हैं स्क्रीन शेयर करना सीख लो। स्क्रीन शेयर हम लोग कहाँ से करते हैं, यहाँ पे शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं यहाँ पे, और फिर इसमें नीचे जाते हैं, यहाँ मिलता है शेयर का ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करते हैं, स्टार्ट नाउ पे क्लिक करते हैं, स्क्रीन हमारा शेयर हो गया, राइट। अब कैमरा बंद करते हैं, थोड़ी देर इसमें कैलकुलेटर पे आते हैं। कैलकुलेटर पे आने से पहले दोस्तों पहले ये देख लेते हैं। ये देखो अभी बिजनेस में हमको कितना समय हुआ है,
दो साल
पूरा नहीं हुआ है, ठीक, दो, दो, दो साल और दो महीना इधर हमको हो जाएगा।
वाह सर जी वाह, लाजवाब सर,
वाह सर क्या बात है, आठ लाख तेरह हजार सात सौ
वाह।
बन गया सर रिकॉर्ड इस महीने।
रिकॉर्ड ब्रेक इनकम अभी केवल पच्चीस दिन हुआ है।
क्या जबरदस्त एक नया रिकॉर्ड बन गया सर इस महीने।
ये डायमंड का पावर है सर।
अभी, अभी आप देखो सुबह सुबह का, आज, आज सुबह सुबह की देखिए, आज भी हजार आया, कल सत्ताईस हजार आया, परसों भी ऐसे आया है ना, सिर्फ रॉयल्टी रॉयल्टी आ गया साठ पैंसठ हजार
वाह।
वाह सर जबरदस्त।
रॉयल्टी रॉयल्टी आ गया। तीन दिन में साठ पैंसठ हजार रॉयल्टी रॉयल्टी आ गया।
वाह सर जी
देखो बीस हजार से प्लस आज की सुबह की गुड मॉर्निंग रॉयल्टी इनकम है। अब हम, हम लोग, हम लोग
वाह सर वाह, शानदार सुपर।
जबरदस्त।
क्या कर रहे थे, गुणा कर रहे थे कि भाई अगर डायमंड की एक महीने की इनकम पांच ही लाख मान लेते हैं, कितना, पांच ही लाख एक महीने की मान लेते हैं,
पांच लाख।
पांच लाख।
जबकि पांच नहीं, आपको भी पता है आठ आठ लाख साढ़े आठ लाख तक जाएगा, क्योंकि आप डायमंड बनेंगे तो आपको पचास लाख वो भी तो आता रहेगा ना। चलो
जी गुरु जी।
यस।
तो आप पांच लाख रुपए अगर यही मान लेते हैं और एक साल का हो गया कितना,
साठ लाख सर जी। साठ एक ही
साठ लाख।
साठ लाख।
साल का हो रहा है सर, ये तो कमाल हो जाएगा सर जी।
प्राइवेट जॉब
डायमंड,
हाँ हाँ।
खत्म।
हाँ, डायमंड पे आपने दो साल गुजार दिया, दो साल आप डायमंड रहे कंपनी में, कितने साल रहे सर?
दो साल।
दो।
दो
पूरे दो, दो साल आप
एक
एक करोड़ बीस लाख।
डायमंड रहे, एक करोड़ बीस लाख आपने कमाया।
करोड़ बीस लाख।
अब पूरी जिंदगी डायमंड ही तो नहीं रहेंगे ना, अगला रैंक भी तो है ना।
यस।
Yes sir.
Yes sir.
अगला रैंक कौन सा है?
Blue diamond.
Blue diamond.
Blue diamond.
एक करोड़ बीस लाख आपने कमा लिया। मैं इधर पेन से नोट कर ले रहा हूं। आपने दो साल डायमंड पे निकाला है ना, आपने दो साल डायमंड पे निकाला, इनकम आई एक करोड़ बीस लाख, ये दो साल का हो गया। अब चूंकि दो साल बहुत होता है, दो के बजाय एक साल और मान लेते हैं भाई, इसको गुणा करिए तीन से। चलो तीन साल हम डायमंड पे रह लिए, तब कितना हो गया भाई?
एक करोड़ अस्सी लाख।
एक करोड़ अस्सी लाख।
तीन साल में, तीन साल में तो मुर्दा भी बन जाएगा प्लेटिनम डायमंड। <laughs> अब तीन साल हो गया, आप बन गए ब्लू डायमंड।
क्या बन गए सर? ब्लू डायमंड।
Blue diamond.
Blue diamond.
की एवरेज इनकम जो जाएगी, ब्लू डायमंड की एवरेज इनकम दस लाख से नीचे नहीं जाना है, दस लाख से एक रुपया भी नीचे नहीं आएगा। ब्लू डायमंड का हो गया दस लाख रुपया पर महीना, बारह महीने का एक लाख बीस हजार, और ब्लू डायमंड पे हमने निकाल दिया पांच साल, तो कितना आ गया सर?
करोड़। छह करोड़ सर, छह करोड़।
छह करोड़।
एक करोड़ सर।
और एक करोड़ उधर आ रहा है कार फंड। <laughs>
और इधर आ गया अपने को छह करोड़। ठीक, ये हो गया ब्लू डायमंड का पांच साल। अब एक करोड़ इसमें अपना वो तो आना ही आना है, फंड, हाउस फंड आना, वो भी चलो इसी में जोड़ लिया हमने।
हाउस फंड।
अब माय डियर फ्रेंड, थोड़ा मैं इधर स्क्रीन स्टॉप करता हूं, कैमरे पे आ जाइए। ये असली औकात है कितने साल का? पांच साल हमें, हमने ब्लू डायमंड पे टाइम दिया, तीन साल डायमंड पे, पांच और तीन आठ, और तीन साल हम तैयारी करने में लग गए शुरू के। ये हालांकि तीन साल नहीं लगा, चूंकि प्लेटिनम आपको ये एक साल लगा, छह महीना इधर लगा, डेढ़ साल में आपने इधर यहां तक पहुंच लिया। यस, लेकिन फिर भी हम मान लेते हैं कि भैया तीन साल हमने गंवा दिया, सिर्फ यहां तक आने में, डायमंड तक आने में तीन साल मैंने लगा दिया, डायमंड बनने में हमने तीन साल गंवा दिया, लगा दिया। तो ग्यारह साल बाद, ग्यारह साल YOUTAG के अंदर आप कितने करोड़ों में पहुंच गए? छह, लगभग आठ करोड़। आठ करोड़ में हम पहुंच गए ग्यारह साल में।
आठ करोड़।
और डेढ़ करोड़ बढ़े देव।
और हैं? और आने वाले दिन में तो टर्नओवर बढ़ेगा, इनकम बढ़ेगी, सब कुछ बढ़ेगा।
कार फंड।
अब माय डियर फ्रेंड, अपने को अब पीछे पन्ना पलट के जरूर चेक करना है कि बाहर की जिंदगी क्या थी।
माइनस में चल रहे थे सर, माइनस में।
तो ये है दोस्तों बाहर का जो हालात है, बाहर की जो सिचुएशन है। जितने भी प्राइवेट जॉब वाले भैया आप देख लीजिए, चाहते हो ना जिंदगी ऐसे ही चलती रहे। आपने पूरी जिंदगी में साठ लाख कमाया, साठ लाख में कौन सी गाड़ी लेंगे, कौन सा घर बनवाएंगे, बेटी की शादी करेंगे कि बेटे का करेंगे? कुंवारे तो रखेंगे नहीं, चूंकि बेटी बेटा है भाई, शादी तो करनी पड़ेगी। यस, घर भी बनाएंगे, क्या करेंगे? बीस हजार रुपया महीने की तनख्वाह है, पूरी जिंदगी में साठ लाख। तो प्राइवेट नौकरी अगर भैया आप कर रहे हैं तो आप अपनी ये देख लीजिए कि पूरी जिंदगी में कहां तक पहुंच पाएंगे।
प्राइवेट जॉब कर रहे हैं तो। सरकारी वाले थोड़ा सा आप भी नजर डालिएगा भैया, जो भी सरकारी, अब देखो गवर्नमेंट जॉब वाले हमारे इस ट्रेनिंग में रहते हैं, इसलिए सर इसमें हो सकता है कि मुझे कोई कैलकुलेशन करने में गलत हुआ हो, लेकिन आप जरूर अपना गुणा करके देखना सर कि पांच साल आप Youtag में दे, आप बाहर में नौकरी करके पांच साल आप निकाल लेना, और फिर पांच साल सात साल आप Youtag का निकाल लेना। वैसे नहीं हमारे सीएमडी सर एक बोलते हैं कि बाहर में जितना एक आईएएस इनकम करेगा ना उतना हमारे यहाँ एक एक प्लेटिनम कमाएगा, और वो सर ने प्रूव कर दिया दोस्तों, पांच पांच लाख रुपए हमारे एक एक प्लेटिनम को मिल रहा है कार फंड। यस, डायमंड के तो बस पचास लाख। दोस्तों जल्दी जल्दी अपना रैंक बदलिए, रैंक बदलिए दोस्त। अब।